Hello everyone, welcome you all the strugglers on your own channel the unlimited struggler. आप सभी स्ट्रगलर्स का आपके अपने चैनल the unlimited struggler में एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि NET JRF का फॉर्म फिल करने की जो लास्ट डेट है वो 31 थी, पहले 31 मई, वो बढ़ा कर के 15 जून कर दी गई है। मतलब जो लोग रह गए हैं अप्लाई करने के लिए वो 15 जून तक अप्लाई कर सकते हैं, आवेदन दे सकते हैं। ये जो डेट है वो एक्सटेंड कर दी गई है। अब जि-, जिस तरह से ये डेट्स एक्सटेंड हो रही है, मुझे लग रहा है संभावना ये है कि NET JRF का जो एग्ज़ाम है वो भी आगे जो है वो पोस्टपोन हो जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे value chain analysis, strategic management and analysis की सीरीज में आज का हमारा टॉपिक है। अभी तक हमने लास्ट लेक्चर में जो डिस्कस किया वो, अ, हमने डिस्कस किया था, अ, industry analysis, Porter's five forces model analysis discuss किया था, इंटरनल एनालिसिस डिस्कस किया था, रिसोर्स बेस्ड अप्रोच डिस्कस की थी। आज हम डिस्कस करेंगे value chain analysis, which is one of the most most important topic and most important strategy for the internal analysis of the organisation. Video start करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी कि the unlimited struggler को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट कर लें ताकि आपको हर आने वाले लेटेस्ट वीडियो का इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिल जाए। और हमारा Facebook और इंस्टाग्राम पेज है the unlimited struggler के नाम से, उसको लाइक करें और फॉलो करें ताकि आपको हर आने वाला एजुकेशन सेक्टर का जो लेटेस्ट अपडेट है वो इंस्टेंट मिल जाए। इसी के साथ हमारे hand written notes paper 1 और Paper 2 Management के सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी दोनों फॉर्म में अवेलेबल हैं, बहुत ही जेन्युइन प्राइसेस पे। आप दिए गए नंबर्स पे कभी भी कॉल कर सकते हैं अगर आपको चाहिए तो। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं value chain analysis. देखिए value chain analysis होता क्या है। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा कि बिजनेस की। बिजनेस जो होता है या ऑर्गेनाइजेशन जो होती है वो उसमें बहुत सारे फंक्शंस परफॉर्म होते हैं, उसके बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं। और सबसे अहम बात जो ये है कि वो सारे के सारे डिपार्टमेंट, सारे के सारे फंक्शन, सारी के सारी एक्टिविटीज़ आपस में इंटर रिलेटेड होती हैं, इंटीग्रेटेड होती हैं। मतलब अगर एक एक्टिविटी नहीं चलेगी तो दूसरी नहीं हो पाएगी, एक फंक्शन परफॉर्म नहीं करेगा तो दूसरा ऑटोमेटिकली ठप हो जाएगा। तो अब बोलता है ये क्या है, ये टॉपिक क्या बोलता है, या ये स्ट्रेटजी क्या बोलती है, या ये टूल क्या बोलता है इंटरनल एनालिसिस, एनालिसिस का। ये बोलता है कि हमने, देखिए नाम में दिया है value chain analysis, तो वैल्यू, ठीक है, वैल्यू डिफाइन करना या वैल्यू पता लगाना या वैल्यू समझना किसकी, ठीक है, चेन, चेन मतलब चेन ऑफ activities. तो जितने भी एक्टिविटीज हम बिजनेस में या ऑर्गेनाइजेशन में परफॉर्म करते हैं उनकी एक्चुअल वैल्यू को एग्जामिन करना, ये टॉपिक कहना चाह रहा है ये, या मतलब ये टूल क्या कहना चाह रहा है कि जितनी भी एक्टिविटीज हम परफॉर्म करते हैं बिजनेस में उन एक्टिविटीज़ की वैल्यूज़ को डिटरमाइन करना जो है that is value chain analysis. अब क्यों करनी है वो वैल्यू डिटरमाइन, क्या मतलब है उनको समझने का? उसको समझने का मतलब ये है क्योंकि हम एक इंटरनल एनालिसिस परफॉर्म कर रहे हैं ऑर्गेनाइजेशन के लिए, और वो इंटरनल एनालिसिस परफॉर्म करना इसलिए ज़रूरी है ताकि हम कंपिटिटिव एडवांटेज ठीक है, हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था कॉम्पिटिटिव एडवांटेज क्या होता है। ठीक है, तो कॉम्पिटिटिव एडवांटेज बना सके, कोर कॉम्पिटेंसीज बिल्डअप कर सकें और अपना जो कॉम्पिटिटर है उसको हम डाउनफॉल कर सकें या उसको हम हरा सकें या उसकी स्ट्रेटजीज को हम उसके अगेंस्ट मूवमेंट एक तैयार कर सकें। इसके लिए value chain analysis किया जाता है। इसमें मेन जो पर्पज रहता है value chain analysis में, ऑब्जेक्टिव होता है कि जितनी भी हमारी बिजनेस की फंक्शनिंग है, एक्टिविटीज़ हैं, उन एक्टिविटीज़ की हमने वैल्यू को एग्जामिन करना है, किस तरह से कहाँ पे क्या लूप होल्स हैं वो आइडेंटिफाई करने हैं, उन एक्टिविटीज़ को हम कितने बेस्ट और तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं वो हमने एग्जामिन करना होता है। और वो चीज़ जब हम करेंगे तो ऑटोमेटिकली हमारा प्रोडक्ट, हमारी प्रोसेस, हमारा लॉजिस्टिक्स, हमारी marketing, सारे के सारे फंक्शन जो हैं और ज़्यादा स्मूथ होंगे as compare to our competitor. Managers के लिए क्या काम होता है इसका? मैनेजर इसका यूज करते हैं identify new unique way to combine resources and capability. Manager value, value chain analysis को यूज करते हैं ताकि वो कुछ नए तरीके ढूंढ सकें, नए रिसोर्सेज ढूंढ सकें या एग्जिस्टिंग रिसोर्सेज में नया कुछ डेवलपमेंट एडवांसमेंट कर सकें, ताकि जो है कंपटीटर को उस चीज़ का पता ही ना लगे, कंपटीटर हमारी स्ट्रेटजीज को ना समझ पाए, कंपटीटर हमारे प्रोडक्ट, प्रोसेस, सर्विस, इन सब चीज़ों का जायजा ना ले पाए और हम चुपचाप जो है अपने कस्टमरों को एक यूनिक प्रोडक्ट और सर्विस दें जिससे कि हमारा कस्टमर जो है लॉन्ग टर्म तक हमारे साथ बना रहे। और ये हमारे मार्केट एक्सपेंशन में, ये हमारे मार्केट शेयर कैप्चर करने में, प्रोडक्ट प्रॉफिटेबिलिटी इंक्रीज करने में या प्रोडक्टिविटी को और अच्छा करने में value chain analysis जो है बहुत ज़्यादा अहम रोल प्ले करता है। Value chain analysis में हम पूरी एक्टिविटीज़ को जो बिजनेस की होती हैं उनको दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। पहला primary activities, दूसरा supporting activities. Primary activities को जब हम एक ग्राफिकल तौर पे बोलें या एक डायग्रामेटिकल तौर पे बताएं तो हम उनको वर्टिकली शो करते हैं, ऊपर से नीचे की तरफ या नीचे से ऊपर की तरफ। primary activities में जनरली जो आती है inbound logistics, operations, outbound logistics, marketing and sales and services. Primary activities इसको इसलिए नाम दिया गया है क्योंकि ये वो एक्टिविटीज़ हैं जो very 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 much necessary हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को या बिजनेस को परफॉर्म करनी ही पड़ेगी अगर उसको मार्केट में टिके रहना है तो ये एक्टिविटीज़ तो करनी ही पड़ेंगी। इसके अलावा आती हैं supporting activities, इनको हम हॉरिजॉन्टली दाएं से बाएं या बाएं से दाएं शो करते हैं ग्राफ्स में। और ये वो एक्टिविटीज़ हैं जो आप primary activities को, इनकी एक्चुअल जो प्रोडक्टिविटी है उनको और ज़्यादा बढ़ाने में, उनमें वैल्यू एडिशन करने में या और ज़्यादा अच्छे तरीके से primary activities को परफॉर्म करने में सपोर्ट करती हैं, या हम बोल सकते हैं जो एक हिडन रोल प्ले करती हैं, इनडायरेक्ट रोल प्ले करती हैं, वो supporting activities होती हैं, जैसे firms infrastructure, human resource management practices, technological development और प्रोक्योरमेंट एक्टिविटीज़।
अगर हम इस डायग्राम में देखें तो ये primary activities हैं हमारे पास, ठीक है। primary activities वर्टिकली हमने शो की है, inbound logistics, operations, outbound logistics, ठीक है, marketing एंड सेल्स सर्विसेज, और supporting activities जो है procurement, technological development, human resource management, firm infrastructure, ये जो है वो supporting activities और हमने हॉरिजॉन्टली जो है इनको शो किया है। अब बोलता ये है कि जब ये सारी activities मिलकर के काम करती हैं, primary activities as well as supporting activities, तो उससे हम जो है प्रोडक्टिविटी करते हैं, ठीक है, और प्रोडक्टिविटी करते हैं। और जब ये फंक्शन सारे एक्टिविटीज जो सारे बहुत अच्छे से हम परफॉर्म करते हैं, ठीक है, सारी स्ट्रेटजीज यूज करके परफॉर्म करते हैं, कोर वैल्यूज को डिटरमाइन करते हैं, फिर स्ट्रेटजीज बनाते हैं, तब जा करके जो है एक वैल्यू जनरेशन होता है। और वैल्यू जब क्रिएट होती है तो कस्टमर सेटिस्फाई होता है उस वैल्यू को यूज़ करके या वैल्यूज़ को लेकर के। क्यों हम जो प्रोडक्ट सेल करते हैं वो प्रोडक्ट नहीं, एक्चुअली वैल्यू सेल कर रहे हैं हम। जब तक किसी प्रोडक्ट में वैल्यू नहीं होगी कोई भी कस्टमर या क्लाइंट उस प्रोडक्ट को नहीं खरीदेगा। मतलब अल्टीमेटली हमें वैल्यू क्रिएशन करना होता है अपनी प्रोडक्ट और सर्विस में, तो उससे एक वैल्यू जनरेट होगी और उस वैल्यू को जब कोई खरीदेगा या लेगा तब जाकर के हमें बदले में प्रॉफिटेबिलिटी आएगी। मतलब ये सारी एक्टिविटी जो है हमारे प्रॉफिटेबिलिटी को कंट्रीब्यूट करती हैं या लीड करती हैं। वन बाय वन हम सारी activities डिस्कस करेंगे। primary activities की बात करें, इनबाउंड लॉजिस्टिक्स सबसे पहले इसमें आता है। इनबाउंड लॉजिस्टिक्स का मतलब है कि जो भी हमें रॉ मटेरियल की सप्लाईज आ रही हैं, ठीक है, वो उनको थोड़ा उनका निरीक्षण करना, एग्जामिन करना, हमारा इनबाउंड लॉजिस्टिक्स सिस्टम कैसा है उसको एग्जामिन करना इसमें आता है। इसमें मेन जो एग्जामिन की जाती हैं चीज़ें, मतलब वैल्यू डिटरमाइन करने के लिए या वैल्यू समझने के लिए या यूनिक वैल्यू क्रिएशन के लिए हमको एग्जिस्टिंग सेट ऑफ नॉलेज है, जो एग्जिस्टिंग डाटाबेस है उसको एग्जामिन करना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसके लिए हम जो रिसिप्ट्स होती हैं इनबाउंड लॉजिस्टिक्स, जो लॉजिस्टिक्स Management में हमारे पार्टनर्स होते हैं उनकी रिसिप्ट्स हैं, ठीक है, वेयर हाउसेज हैं, इन्वेंट्रीज हैं, ठीक है, इसके बाद distribution of raw material, component parts है, ठीक है, कहाँ से आ रहा है, कब आ रहा है, किस तरह से आ रहा है, कितना टाइम लैग लगता है, कब मुझे हमें डिलीवरी होती है, ऑर्डर प्रोसेसिंग में कितना टाइम लगता है, ये सारी जो चीज़ें आती हैं वो इनबाउंड लॉजिस्टिक्स में आती है। इनको एग्जामिन करना बहुत ज़रूरी होता है ताकि हम एक गैप आइडेंटिफाई कर सकें, जिससे कि हमें हम वो जो लूप होल्स हैं उनको ख़त्म करने के लिए प्रैक्टिस कर सकें कुछ। दूसरा इसमें आता है जी ऑपरेशंस। ऑपरेशंस में आती हैं हमारी जो हमारा प्रोसेस है, जो प्रोडक्शन है, जिसमें काम हो रहा है। यहाँ नंबर्स में थोड़ा गलती रह गई है, माफ़ कीजिएगा। तो यहाँ सेकंड एक्टिविटी है ऑपरेशंस। तो ऑपरेशंस में आता है मशीनरी कैसी है हमारी, असेंबली सिस्टम कैसा है हमारा, किस तरह से प्रोसेस होता है, इक्विपमेंट्स की मेंटेनेंस में हम क्या काम कर रहे हैं, पैकेजिंग किस तरह से हो रही है, मतलब हमारा प्रोसेस है जो, ठीक है, ऑपरेशंस का जो काम है, प्रोडक्शन प्रोसेस है जो, वो किस तरह से परफॉर्म हो रहा है।
कितना टाइम लग रहा है, कितना उसको अच्छा किया जा सकता है, ये सारी चीज़ें ऑपरेशंस में आती हैं। तीसरी एक्टिविटीज़ में आती हैं आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स। आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स का मतलब है जब हमने फिनिश्ड प्रोडक्ट तैयार कर दिया, उसको अल्टीमेट कस्टमर तक पहुंचाने के लिए या कंज्यूमर तक पहुंचाने के लिए जो भी एक्टिविटीज़ होती हैं, जैसे हमने फिनिश्ड प्रोडक्ट को कहाँ स्टोर किया, वेयर हाउस में, स्टोरेज कैसी है हमारी, फिनिश्ड प्रोडक्ट तैयार करके हमने किस तरह से उसको असेंबल किया, पैकेज पैकेजिंग कैसी की, किस तरह का बनाया, क्वालिटी टेस्टिंग उसकी कैसी रही, ठीक है, मटेरियल कितना वेस्ट हुआ, कितने अच्छे से हमने यूटिलाइज किया, ऑर्डर प्रोसेसिंग किस तरह से है हमारा सिस्टम, कितने ऑर्डर्स आते हैं per day, per month, per week, ठीक है, कितना टाइम लैग है, ऑर्डर डिलीवर करने में कितना टाइम लगाता है, ये सारी एक्टिविटीज आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स में आती है। इसके बाद चौथी एक्टिविटीज़ में आती है marketing and sales. Obviously marketing बहुत बहुत इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है। marketing आज की डेट में मतलब एक तरह से आप बोल सकते हैं कि सॉल है किसी भी प्रोडक्ट की या सर्विस की। तो marketing में हमारा एडवर्टीजमेंट कैसा है, ठीक है, एडवर्टीजमेंट बजट कितना है, प्रमोशन पॉलिसीज़ कैसी हैं, प्रमोशन कंपेनी कंपेन्स क्या क्या हैं, किस तरह से हम ऑर्गेनाइज करते हैं, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स कितने ज़्यादा हैं हमारे पास, डिस्ट्रीब्यूशन चैनल पार्टनर्स कैसे हैं हमारे, कितना उनको हम क्या है हम बेनिफिट देते हैं, ठीक है, उनकी ट्रेनिंग्स के लिए क्या करते हैं, किस तरह से हम सेल्स फोर्स को ट्रेन करते हैं, सेल्स फोर्स हमारी कितनी स्ट्रांग है, कितने अच्छे से सेल्स करती है, ये सारी एक्टिविटी जो है marketing एंड सेल्स के अंडर आती हैं। इसके बाद पांचवा जो इसका एक्टिविटी आती है primary activities में, वो है सर्विस एक्टिविटीज़। सर्विस एक्टिविटीज़ में जो एग्जामिन करने की चीज़ें होती हैं वो है कि हम जो हमारा प्रोडक्ट है उसको इंस्टॉल करके दे रहे हैं कि नहीं करके दे रहे हैं, ठीक है, प्रोडक्ट क्या डेमोन्स्ट्रेशन दे रहे हैं, प्रोडक्ट की ट्रेनिंग दे रहे हैं यूज़ करने के लिए, बता रहे हैं कस्टमर को, डायरेक्शन दे रहे हैं किस तरह से यूज़ किया जाएगा, या मान लीजिए कोई ऊपर नीचे होती है बात, प्रोडक्ट कई बार ख़राब हो जाता है या नहीं निकलता है अच्छा, ठीक है, तो उसके लिए क्या एडजस्टमेंट्स हम करते हैं, डिस्काउंटिंग ऑफर्स क्या आ, मतलब प्रोडक्ट के लिए क्या करते हैं, रिपेयर्स, वारंटी, गारंटी, ये सारी चीज़ें जो आती हैं आफ्टर सेल सर्विसेज वो सर्विस में आती हैं। इसके बाद कुछ एक supporting activities हैं। supporting activities में चार एक्टिविटीज़ आती है। सबसे पहले प्रोक्योरमेंट। प्रोक्योरमेंट का मतलब है कि जो भी कंपनी को इनपुट्स चाहिए, चाहे रॉ मटेरियल, चाहे कंपोनेंट्स, चाहे पार्ट्स, वो सारे जो आ रहे हैं, ठीक है, उनका प्रोक्योरमेंट सिस्टम कैसा है, मतलब कहाँ से हम ले रहे हैं, कितनी देर बाद सप्लाई आती है, कौन हमारे सप्लायर्स हैं, कितना उन पे पैसा खर्च होता है, कितना टाइम लगता है, ठीक है, और किस तरह से मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में हमारा किस क्या उनका रोल रहता है, कितना उनका आ, काम आते हैं वो, कितना वेस्टेज होती है, वो सारा प्रोक्योरमेंट सिस्टम में आता है। इसके बाद दूसरी एक्टिविटी आती है technological development. Technological technological development में आता है कि हमारी रिसर्च प्रोसेस कैसी है, आर एन डी कैसा है, प्रोडक्ट डिज़ाइन कैसा बना रहे हैं, इक्विपमेंट्स के डिज़ाइंस कैसे हैं, ठीक है, और मतलब कितने अच्छे से वो डिज़ाइंस वर्कआउट करते हैं, कस्टमर्स को कितना पसंद आते हैं, ठीक है, सर्विस का प्रोसीजर क्या है, तो ये सारी पैकेजिंग का डिज़ाइन कैसा है, ये सारी चीज़ें जो आती हैं वो टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट में आती हैं। मतलब हम अपने डिज़ाइन को टाइम टू टाइम मॉडिफाई करेंगे और करना पड़ेगा। अगर एक ही डिज़ाइन रखेंगे तो एक टाइम के बाद उसका जो है डिक्लाइन स्टेज आ जाएगा। इसके बाद supporting activities में आता है human resource management, recruitment, hiring, training, orientation, development, उनका कोचिंग, ठीक है, compensation, salary, bonus, performance appraisal, rewards, ये सारी चीज़ें जो आती हैं ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में आती हैं। ये हमारी कितनी अच्छी है कि हमारे एम्प्लॉयज़ जो हैं, हमारे वर्कर्स जो हैं, वो हमसे कितना सेटिस्फाइड हैं। वो अगर सेटिस्फाइड होंगे हमारे वर्कर्स हमसे, तभी वो परफॉर्मेंस जो है वो अच्छा देंगे। अगर सेटिस्फाई सेटिस्फेक्शन नहीं होगी, उनको ट्रेनिंग अच्छे से नहीं होगी, तो वो काम अच्छे से नहीं करेंगे। इसके बाद जो एक्टिविटी आती है चौथी, that is firm's infrastructure. Firm के इंफ्रास्ट्रक्चर में वो सारी एक्टिविटीज आ जाती है इसके अलावा जो बच जाती हैं और मेजर रोल प्ले करती हैं और एक हिडन रोल प्ले करती हैं। चाहे बात करें हम प्लानिंग की, चाहे बात करें टॉप लेवल मैनेजमेंट के काम की, चाहे बात करें फिनांस सिस्टम की, चाहे बात करें अकाउंटिंग की, लीगल डिपार्टमेंट की, गवर्नमेंट रिलेशंस की, पब्लिक रिलेशंस की, एक्सटर्नल रिलेशंस की, ठीक है, ये सारे जो लोग हैं वो भी फर्म के लिए काम करते हैं, ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करते हैं और एक अहम रोल प्ले करते हैं। ये अगर लोग काम करना बंद कर दे तब भी हमारा सिस्टम जो है वो नहीं चल पाएगा। चाहे हमारी primary activities कितनी अच्छी क्यों ना हो, जब तक ये लोग जो है अच्छे से काम नहीं करेंगे तब तक वो एग्जीक्यूट नहीं हो सकती। तो मतलब value chain analysis का मतलब है कि हमको ये सारी एक्टिविटीज़ को एग्जामिन करना है और ये कोशिश करनी है कि कहाँ से हम इसको, कौन सी एक्टिविटी में क्या मॉडिफिकेशन करके हम उसको और अच्छा बना सकते हैं जो कि हमारे कंपटीटर से काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो, और हम अपने कस्टमर को कितनी अच्छी वैल्यू डिलीवर कर सकते हैं by using these all activities, ठीक है। तो उससे वैल्यू जब जनरेट होगी तो ऑटोमेटिकली प्रॉफिटेबिलिटी को लीड करेगी। बात करें अगर एप्लीकेशंस की, तो मैंने आपको बहुत बताया इसके बारे में कि कंपनीज के रिसोर्सेज को बिल्डअप करना है, उसकी जो एक्टिविटीज़ है उनकी कैपेबिलिटीज़ को समझा समझने के लिए प्राइमरी और supporting activities किस तरह से परफॉर्म करती हैं, कॉम्पिटिटर की कैपेबिलिटीज़ क्या हैं और हमारे कंपैरिजन में वो कितना स्ट्रांग है या कितना वीक है, इस चीज़ को एनालाइज करने के लिए value chain analysis किया जाता है। इससे हम कॉम्पिटिटिव एडवांटेज एक जनरेट कर सकते हैं, ठीक है, एक रिसोर्स बेस्ड अप्रोच जो हमने पढ़ी थी पहले उसको बिल्डअप कर सकते हैं और कॉम्पिटिटिव प्रोडक्ट से अच्छा अपना प्रोडक्ट जो है वो तैयार कर सकते हैं by modifying and by developing these all activities. तो ये था जी आज का टॉपिक, आई होप आपको पसंद आया होगा। अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट जरूर करें अगर कोई क्वेरी होती है तो, सब्सक्राइब करें और शेयर करें the unlimited struggler को। Thanks for listening, thanks for watching. अगर आपकी कोई क्वेरी है आप मुझे मेल कर सकते हैं इसके sankhyan triple six at the rate Gmail dot com पे, कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं seven six two seven zero nine six one six two पे। Thank you, thanks a lot.